So good morning lovely people, स्वागत है आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो में। तो भाई मैं हूं Dheeraj Maurya, all the go from I I T Roorkee second year, और हमारे साथ है हमारे अभिनव भाई। तो हेलो अभिनव भाई, कैसे हो?
Hello guys, hello.
अपने आप के बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दो कि बाकी हमारे लवली पीपल थोड़ा सा जान पाए तुम्हें।
यार ऐसे तो आप मुझे ऐसे धीरज भाई के ब्लॉग्स में देखते रहते होगे। ऐसे मैं I I T Roorkee में हूँ, सेकेंड ईयर से हूँ और मेरा होम टाउन झारखंड में है।
तो भाई आज हम अभिनव भाई को पकड़ के ले आए हैं कि भाई हमें रोड मैप वीडियो बनवानी है फॉर ड्रॉपर्स। तो भाई क्यों नहीं, अभिनव भाई will be the best person to explain. तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि रोड मैप, क्योंकि मैं ड्रॉपर नहीं हूँ तो मैं उस चीज़ को उतने अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाऊंगा जितना अभिनव भाई, क्योंकि एक्सपीरियंस है कि वो ऑब्वियसली एक एक्सपीरियंस पर्सन थोड़ा ज़्यादा अच्छे से बता पाएगा ना। तो भाई शुरुआत करते हैं सबसे पहले कि भाई ड्रॉप किस किस को लेना चाहिए।
हम्म तो यार ये बढ़िया है, मतलब ऐसा होता है कि देखो ये थोड़ा अर्ली हो जाएगा ऐसा बताने के लिए क्योंकि अभी एडवांस हुआ नहीं है, पर अभी लगभग सबको पता चल गया होगा कि किसका क्या हो सकता है, किसका क्या नहीं हो सकता है, है ना।
हम्म हम्म हाँ हाँ, दस दिन और बचे हैं।
हाँ, इसमें अब देखो ऐसा होता है ना कि कुछ लोगों को ऐसे कॉन्फिडेंस होता है कि वो कर लेंगे, उनके टेस्ट सही जा रहे होते हैं, सब बढ़िया जा रहा होता है, पर वो लास्ट में गड़बड़ हो जाता है।
हम्म
उसका अपना कुछ तुम्हारा पर्सनल कारण हो सकता है, या तुम ऐसा होता है कि तुम्हें पेपर अटेम्प्ट करना नहीं आता होगा, या उस टाइम पे प्रेशर हो गया होगा तुमको, ये भी हो सकता है।
सही बात।
तो जब ऐसे रीजंस होते हैं और इस रीज़न के कारण अगर तुम्हारा थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है पेपर, फिर तो तुमको डेफिनेटली ड्रॉप लेना चाहिए।
हम्म
वो दो बार का बना ही इसलिए कि तुम एक बार में वैसा हो गया तो फिर तुम दोबारा ट्राई कर लो, है ना।
हम्म
अब फिर कुछ ये हो गया जो भी एग्ज़ाम देंगे और उनके बाद उनका क्या सीन रहेगा, है ना।
हम्म
अब इसमें कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनका मेंस अच्छा गया होता है और जिनका थोड़ा सही नहीं रहता, फिर वो पेपर अटेम्प्ट कर लेते हैं।
हम्म हम्म
तो देखो अगर तुमको कॉन्फिडेंस है कि तुम कर लोगे फिर तो तुमको लेना ही लेना चाहिए, ठीक है। और पेपर अच्छे जाने वाले में ही ये दूसरी कैटेगरी है। पहली कैटेगरी तो वो हो गई जिसको कॉन्फिडेंस है इसका भी पर उनसे नहीं हुआ, और दूसरी कैटेगरी वो है जो सिर्फ ऐसा मेंस अच्छे से कर पाए पर उन्हें एडवांस का ऐसे ऐसे कुछ डर सा था या उनसे वो नहीं हो रही थी तैयारी।
हम्म हम्म हम्म
अब इसके बाद तुमको लगता है कि तुम कर लोगे कॉन्फिडेंस से, जैसा हमने बताया, फिर तो तुम अगेन ले लो ड्रॉप। पर अगर तुमको लग रहा है तुम अगर तुम सेटिस्फाइड हो मेंस तक और तुमको किसी दूसरे के कहने पे अगर ड्रॉप लेना है तो फिर तो मत लेना, क्योंकि काफ़ी लंबा टाइम होता है, बहुत बड़ा सिलेबस है, तो उसमें प्रॉब्लम आ जाएगा।
सही बात है भाई।
अगर तुम्हारे मेन सिक्योर है और तुमको तुम सेटिस्फाइड हो फिर तो तुम छोड़ दो, फिर ड्रॉप मत लो। लेकिन अगर फिर वो रीज़न बता दिया हमने फिर कैसे लेना चाहिए।
तो भाई मतलब सीधी बात ये है कि अगर कॉन्फिडेंट हो और तुम्हें लगता है कि भाई हाँ फोड़ देंगे तो ही ड्रॉप लेना, क्योंकि यार ड्रॉप को लेना कोई मजाक नहीं है भाई, क्योंकि एक पूरा साल एक चीज एक पेपर के लिए देना कोई हंसी मजाक नहीं है ना।
और हम्म हम्म
ऐसे हंसी मजाक में ड्रॉप मत ले लेना कि मेरा दोस्त ले रहा है तो मैं भी ले रहा हूँ, भाई दोस्त यारी के चक्कर मत पड़ो यार।
हम्म हम्म हाँ।
और कुछ ऐसी कुछ गलतियां जो बच्चे कर देते हैं वो मैं एक तरफ से कहूँगा कि यार देखो सोशल मीडिया से भाई एकदम दूर रहो। मैं बिल्कुल नहीं कह रहा मेरे ब्लॉग्स देखो भाई, मेरे ब्लॉग बिल्कुल मत देखो यार, मैं तो कह रहा पर जो स्ट्रेटजी वीडियो वही देख लो, ठीक है, जो देते हैं हम काफ़ी I I T से तुम लोग की बात करवाते हैं वो है, तो वो सब देख सकते हो, लाइव में आ सकते हो, उसमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेक्शन इंटरेक्टिव सेशन चलता है। तो मैंने बिल्कुल नहीं कह रहा मेरे व्लॉग देखो, व्लॉग देखो सिर्फ मोटिवेशन के लिए, मोटिवेशन तुम्हें अच्छा लगता हो तो मैं थोड़ा काफ़ी ज़्यादा पाइल अप हूँ, तो मैं तुम्हारा काफ़ी ज़्यादा दिमाग ख़राब हो गया हो कि हाँ भाई पढ़ लिया है, बारह बारह तेरह तेरह पंद्रह पंद्रह घंटे पढ़ लिया है, तो अब देख सकते हो व्लॉग, ठीक है, पंद्रह दस मिनट का व्लॉग कोई भाई तुम्हारा इतना कुछ चला नहीं जाएगा, तो वही चीज़ होती है। तो सबसे पहले तो यार स्टार्ट इनिशियल फेज में बता दो कि स्टार्टिंग कैसे करनी चाहिए रोड मैप, मतलब रोड मैप की स्टार्टिंग कहाँ से होनी चाहिए कि ड्रॉप ईयर को जब लेते हैं तो क्या दिमाग में रखना चाहिए।
तो देखो, ये जो ड्रॉप ईयर के हम लोग वीडियो बना रहे हैं, ये हम ये मान के बता रहे हैं कि जो स्टूडेंट्स है वो अभी से स्टार्ट करेंगे और नेक्स्ट ईयर यानी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में JEE एडवांस देंगे।
हम्म हम्म हम्म
तो हम ऐसे ना ऐसे तुम, तुमको JEE एडवांस के स्पेसिफिक बता रहे हैं, ठीक है।
ठीक है ठीक है।
ऐसा JEE मेंस का हो जाता है उससे, पर JEE एडवांस के लिए एक अलग स्ट्रैटेजी चाहिए होती है, तो उसके हिसाब से उसको ध्यान में रखते हुए बता रहे हैं, ठीक है।
हम्म हम्म ओके।
अब अभी अभी ना दो तरीके के बच्चे होंगे। एक जो तुम्हारे ड्रॉप लेते हैं वो ऐसे बच्चे होते हैं जो ये सोच के ही तैयारी करते हैं कि ड्रॉप ईयर में तैयारी करना है, तो उनकी वैसी तैयारी रहती नहीं है। और कुछ वो होते हैं जिन्होंने अभी एडवांस दिया होगा या देंगे, पर उनका उन्हें ऐसा डर रहता है कि एडवांस कैसा रहेगा, जाएगा सही नहीं जाएगा, या उनकी तैयारी थोड़ी वीक रहती है ऐसे।
हम्म हम्म
तो क्योंकि अभी एडवांस हुआ नहीं है तो उन बच्चों जो होंगे ऐसे बच्चे बहुत कम होंगे, अभी मोस्टली वही होंगे जो अभी ऐसे एडवांस का तैयारी मतलब स्टार्ट करना के सोच रहे होंगे, जो ऐसे टेन टेन प्लस टू आराम से रहे होंगे, फिर अभी उनको तैयारी करनी है।
हम्म हम्म हम्म
तो तो हम ये मान के चल रहे हैं कि अभी आपको ऐसा एडवांस के रिलेटेड बहुत कुछ नहीं आता है, तो वहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है।
हम्म
तो मेरे पास ऐसे एडवांस का जो भी अभी सिलेबस है ये करंट ऐसे ट्वेंटी ट्वेंटी फोर का है, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में कुछ चेंजेस होंगे तो पता चल जाएगा, पर, पर ऐसे मेजरली मोटा मोटी सेम रहता है, उसके हिसाब से बताते हैं। तो यार एक लाइन पहले मेरा ये रहेगा कि जैसे ये मेरे फिजिक्स के सर ने बताया था मेरे एडवांस के टाइम पे जब मैंने ड्रॉप ईयर में था, कि ऐसा होता है कि जो मेंस होता है ना, ये हम पहले शायद किसी धीरज भाई की वीडियो में बोले भी है, जो मेंस होता है वो तुम्हारा ऐसा होता है कि अगर ये एक समुद्र है पूरा पूरा, अगर पूरा सिलेबस पूरा सागर के तरह है, मतलब सी मान लो, ओशन मान लो, तो उसमें मेंस का तैयारी होता है तुम्हारा पूरे सरफेस लेवल का चीज़ है, तुमको सब कुछ आना चाहिए, अच्छे बहुत अच्छे से नहीं आना चाहिए पर लगभग सब आना चाहिए, सारे टॉपिक टच किए रहने चाहिए।
हम्म हम्म आना चाहिए, हाँ,
और एडवांस का टॉपिक ऐसा होता है कि तुमको सिक्सटी परसेंट या सेवेंटी परसेंट ही नॉलेज हो, पर बहुत अच्छे से जानते हो उसको, एकदम डीप में जानते हो उसको, ऐसा सीन होता है।
बहुत अच्छे से। तो भाई मतलब ये है कि मतलब एडवांस के लिए तुम्हें डीप लर्निंग की ज़रूरत है, मेंस के लिए तुम मतलब वो, वो सरफेस पे भी पढ़ोगे तो ठीक है तुम कर सकते हो, पर एडवांस के लिए तुम जितना भी पढ़ो focus on quality, okay, rather than quantity, right.
hmm हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि एडवांस में ऐसा होता है कि अगर एक क्वेश्चन आ रहा है, ये मैथ्स का हो या फिजिक्स का हो, तो उसके कॉन्सेप्ट्स लगभग बहुत सारे चैप्टर्स के मिक्स्ड होते हैं।
तो यही है। अब आगे हम्म
इलेवेंथ के मैकेनिक्स के, काइनेमेटिक्स के कॉन्सेप्ट्स और ट्वेल्थ के हीट के या ऐसे सॉर्ट ऑफ जो भी होते हैं सारे कॉन्सेप्ट मिक्स रहते हैं।
तो वैसा रहता है। अब इसमें इसमें तुम लोग ऐसे वेटेज के बारे में पता होगा, तो वेटेज को हल्का फुल्का ध्यान में रखते हुए हम बताएंगे, ठीक है। ऐसा बहुत उससे स्पेसिफिक नहीं है, पर ऐसा है कि रोड मैप में तुमको आज का डेट हो रहा है तुम्हारा, जब हम अभी वीडियो रिकॉर्ड करें तो अभी ट्वेंटी ऑफ अप्रैल है, कल ये वीडियो आ जाएगी twenty twenty first of April को।
हम्म
तो हम मान के चल रहे हैं कि आप लोग ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल से तैयारी स्टार्ट कर दोगे, तो आपके पास लगभग आराम से एक साल से ज़्यादा है। हम एक साल मान के चलते हैं पूरा, मतलब इसी आसपास मई में ही होता है एडवांस, तो हम मान के चलते हैं आपके पास पूरे एक साल है, ठीक है।
हम्म हम्म
एक साल में अब आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों का तैयारी करना है।
दोनों तैयारी होनी
इलेवेंथ का सिलेबस थोड़ा बड़ा होता है ट्वेल्थ के कंपैरेटिवली, और थोड़ा ऐसा होता है कि मतलब थोड़ा डिफिकल्ट है होता है।
होता है।
ट्वेल्थ का समझना आसान होता है, पर साथ ही साथ जो क्वेश्चन ट्वेल्थ से आते हैं वो ज़्यादा आते हैं, मिक्स आते हैं, पर ट्वेल्थ का जो भी रहता है वो ज़्यादा रहता है।
हम्म ज़्यादा आता है, सिक्सटी परसेंट रहता है ट्वेल्थ का, सिक्सटी परसेंट रहता है।
हाँ, कह सकते हो सिक्सटी फोर्टी परसेंट डिवाइडेड होता है ट्वेल्थ और इलेवेंथ में, ठीक है।
हम्म हम्म
तो अब मेरे पास अभी फिजिक्स का सिलेबस खुला हुआ है मेरे फ़ोन में, और ये तुम्हारा है पहला इलेवेंथ का पोर्शन है। इसमें इसमें जो भी तुम्हारे तो आपको सिलेबस पता होगा, ऐसा यूनिट एंड डायमेंशन जो भी जनरल टॉपिक्स होता है वो सारा है। फिर मैकेनिक्स है, थर्मल फिजिक्स है, इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म है। इलेक्ट्रिसिटी मैग्नेटिज्म आपको ट्वेल्थ में चला जाता है, और कहीं इलेवेंथ में थर्मल पढ़ाते हैं कि ट्वेल्थ में पढ़ाते हैं, तो इलेवेंथ में पढ़ाते हैं, ठीक है।
इलेवन में पढ़ाते हैं।
तो अभी आपको जो आपका एक साल है उसको इस तरीके से डिवाइड करके अभी हम ऐसा बताएंगे कि आपको दिसंबर तक आपका सिलेबस पूरा खत्म होना चाहिए। नवंबर तक सिलेबस कोशिश करने की ख़त्म हो जाए अच्छे से।
हम्म खत्म हो जाए।
दिसंबर में आपको पी वाई क्यूज़ लगाना है, जनवरी से आपका मेंस स्टार्ट हो जाएगा, जनवरी में मेंस देना है, उसके बाद फिर एडवांस के लिए और स्पेसिफिक वो जाएंगे हम लोग, ठीक है। तो इस हिसाब से डिवाइडेड है।
तो भाई देखो मेन क्या है ना कि पढ़ पढ़ते तो देखो सब है, लेकिन मेन है क्वेश्चन प्रैक्टिस। तो जब तक तुम क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं करोगे ना तो भाई कुछ नहीं होने वाला। मेन तुम्हारा जो तुम्हारी मेन होगी ना क्वेश्चन प्रैक्टिस होगी। और अभी ना भाई एक चीज़ बताओ कि मतलब जैसे बच्चे लेक्चर देखते हैं और फिर कब क्वेश्चन कब तब उन्हें पी वाई क्यूज लगाने हैं कि क्या मतलब सारे चैप्टर के बाद लगाएं या नहीं स्टार्टिंग में साथ में लगाएं।
हम्म
तो मतलब एक सबसे ज़्यादा बड़ा डाउट है बच्चों का कि जैसे हम लोग पी वाई क्यूज लगाते हैं वो हर चैप्टर के बाद लगाएं या पूरा सारे चैप्टर कर खत्म कर ले उसके बाद पी वाई क्यूज लगाएं।
देखो, जब तुम मेंस का पी वाई क्यू लगाने जाओगे तो ऐसा होगा कि तुम्हारे पास जो पी वाई क्यू होगा मोस्ट प्रोबेबली उसका सीन ये होगा कि चैप्टर वाइज और टॉपिक वाइज उसमें क्वेश्चंस होंगे, तो तुम टॉपिक और चैप्टर को कवर करते के साथ उसमें लगाना स्टार्ट कर सकते हो।
हम्म हम्म
पर एडवांस में जब तक तुमको पूरा अच्छे से नहीं आएगा, चांसेस है कि तुमसे सारे सवाल ना बने। और बहुत बच्चे इस मतलब ना वल्नरेबल स्टेट में होते हैं उस टाइम पे, वो ऐसे घबरा से जाते हैं कि क्वेश्चन नहीं बन रहा है, ऐसा कुछ कमी तो नहीं रहेगी, ऐसा वैसा होने लगता है।
सही बात है। हम्म
तो जब तुम ऐसा करोगे कि जब तुम पढ़ना स्टार्ट करोगे तो तुम इनिशियल लेवल से स्टार्ट करोगे, तुम पहले मेंस का लगभग टॉपिक्स पढ़ लोगे, फिर तुम उसको और अच्छे लेवल पे पढ़ोगे, फिर तुम एडवांस तक जाओगे। तो जब तुम तुम्हें लगे कि ऐसा मेंस तक के लिए कवर हो गया है कोई भी टॉपिक जो तुम पढ़ रहे हो, उसके बाद तुम मेंस स्पेसिफिक पी वाई क्यूज लगा लो, एडवांस का भी मत लगाना, बाद में लगाना, वो लगा लो। फिर अच्छे लेवल का एडवांस लेवल का क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो चैप्टर एंड के साथ। लेकिन चैप्टर एंड के बाद जब तुम क्वेश्चन बना रहे होगे तब ऐसा नहीं कि तुम सिर्फ क्वेश्चन बना रहे होगे, क्वेश्चन अच्छा टाइम बनाना है, टाइम अच्छे से देना है, पर तुमका तुम जो होगे अगले चैप्टर के लिए भी तैयारी स्टार्ट कर दिए होगे, तुम अगला चैप्टर भी पढ़ रहे होगे, साथ ही साथ तुम पिछले चैप्टर का रिवीजन भी कर रहे होगे और साथ ही साथ तुम उसके क्वेश्चन बना रहे होगे, क्योंकि टाइम बहुत नहीं है, तो ऐसा ही करना पड़ेगा।
हम्म हम्म। ठीक है।
हम्म।
तो तो अब अमीना भाई ये हो गई शुरुआत की कि शुरुआत में ये सब चीज़ें याद रखनी है। ड्यूरिंग the journey कुछ चीज़ें रहती है जो तुमने फेस करी होगी, तो तुम कुछ अपनी एक्सपीरियंस से कुछ कहना चाहोगे कि ड्यूरिंग the journey ये चीज़ें बहुत याद रखना?
देखो अम, यार जर्नी में अगर तुम हॉस्टल में नहीं रह रहे हो, सबसे पहले चीज़ यही रहता है कि तुम्हारे फिर बहुत सारे फ्रेंड्स तुम्हारे साथ ऐसे होंगे जो अगर तुम ड्रॉप ईयर में हो तो या तो उनका I I T हो गया होगा या तो वो तुम्हारे साथ तैयारी कर रहे होंगे।
हम्म, सही बात।
उसमें बहुत बार चांस ऐसा होता है कि तुम्हारे फ्रेंड्स तुमको बोलेंगे साथ में थोड़ा मस्ती करने के लिए, ऐसे वैसे निकलने के लिए, पर यार एटलीस्ट ड्रॉप ईयर में एक साल तो वो मत करना। मतलब हल्का फुल्का तुम जा सकते हो, डिनर के बाद थोड़ा निकल लिए, लंच के बाद आधे एक घंटे दे दिए, आधे घंटे मैक्स, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि ड्रॉप ईयर में तुम्हारे पास टाइम बहुत कम है और हम मान के चल रहे हैं कि आपको अच्छे रैंक चाहिए एडवांस में, तो उसके लिए टेन प्लस टू में जब तुम रहते हो तो चलता है, थोड़ा बहुत टाइम रहता है तुम्हारे पास, पर ड्रॉप ईयर में नहीं रहता है।
तो भाई मतलब सीधी बात है कि जितने ज़्यादा सेक्रीफाइसेस दे पाओ ड्रॉप ईयर में उतने ज़्यादा देना, क्योंकि वही सेक्रीफाइसेस तुम्हारे काम आने वाले हैं, और क्योंकि तुम्हारे पास कोई और उसके बाद ऑप्शन नहीं रहेगा।
हम्म।
This is your last attempt to give advance, right?
हाँ,
तो भाई अब जितना कर सकते हो उसमें करते रहना। और अब
क्योंकि अगर थोड़ा सा भी पेपर ऊपर नीचे हो गया, मतलब ऐसा ना हो, नहीं होना चाहिए, पर अगर हो गया तो फिर तुम पता है ना तुम खुद को कोसोगे कि यार मैंने ही यहाँ पे बाहर चला गया था, ये कर रहा था, वो कर, ये नहीं करता तो ये हो जाता।
हाँ हाँ।
ये यार ये जो खुद पे डाउट करने का जो वो होता है ना, और जो तुम खुद पे क्वेश्चन उठाते हो, ऐसा मौका आने ही मत देना कि तुमको खुद पे डाउट करना पड़े और खुद पे तुम क्वेश्चन उठा रहे हो कि हम ऐसा कर दिया, हम वैसा कर दिया।
हम्म हम्म। ठीक है ठीक है
नहीं यार, वो नहीं होना चाहिए, इसलिए।
ठीक है ठीक है। नाइस। तो अब अब हम बात करते हैं कि एट लास्ट में क्या करना चाहिए। जैसे पूरा साल निकल चुका है, अच्छे से तैयारी करी बच्चे ने, तो लास्ट में क्या चीज़ें याद रखें?
हम्म।
पैनिक कर जाते हैं, उन्हें कुछ समझ नहीं आता ये करना है वो करना है, तो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन में रहते हैं काफ़ी ज़्यादा लोग। तो अब बताओ कि लास्ट में मतलब दो महीने तीन महीने जब रह रहे हैं ड्रॉप ईयर ड्रॉपर को, तब क्या करना चाहिए?
देखो जैसा हम बताए कि नवंबर दिसंबर तक तुम्हारा सिलेबस खत्म हो जाना चाहिए, फिर तुम पी वाई क्यूज़ लगाओगे और फिर तुम मॉक टेस्ट पर मॉक टेस्ट दोगे।
हम्म
तुम सिर्फ कोशिश करोगे मॉक टेस्ट देने का।
हम्म।
फिर जब तुम्हारा मेंस सिक्योर हो जाएगा जनवरी का, हम मान रहे कि तुम जनवरी में मेंस सिक्योर कर लोगे, उसके बाद फिर तुम्हें एडवांस स्पेसिफिक स्टार्ट कर देना है तैयारी। सिक्सटी परसेंट टॉपिक्स जो तुम्हारे सबसे स्ट्रॉन्ग पोर्शन रहेगा, जो तुम्हें बहुत अच्छे से आता है, तुम वो पढ़ना स्टार्ट करोगे दोबारा से, और तुम एक अच्छे लेवल पे पढ़ोगे उसको, एडवांस के लेवल पे। तुम उसमें एडवांस के क्वेश्चंस लगाओगे और क्वेश्चंस के थ्रू समझोगे कि ये कॉन्सेप्ट इसके कैसे रिलेट हो रहा है। फिर तुम एडवांस लेवल के क्वेश्चंस ही लगाओगे, फिर एडवांस लेवल के पी वाई क्यूज लगाओगे, फिर एडवांस लेवल के मॉक टेस्ट करोगे। लास्ट के टाइम पे यही करना है।
ठीक है।
ऐसा होता है ना कि बच्चा भी जब स्टार्ट करेगा तो ऐसे अटैकिंग मोड में रहता है उसको कि पूरा फोड़ना है फोड़ना है फोड़ना है, फिर लास्ट होते होते वो ऐसे डिफेंडिंग मोड में चला जाता है कि बस हो जाएगा कर लेगा।
हम्म। डिपेंडिंग हो जाता है।
नहीं, उस वैसे नहीं करना है।
नहीं करना भाई, डटे रहना भाई एंड तक, करना ही है भाई एकदम।
हम्म।
और रिवीजन को लेके क्या कहोगे, रिवीजन किस तरह करें बच्चे?
रिवीजन साइड बाय साइड चलते रहना चाहिए। मतलब देखो ऐसा है कि ड्रॉप ईयर में टाइम का ही सबसे ज़्यादा दिक्कत होता है।
हम्म सबसे ज़्यादा दिक्कत टाइम की होती है।
तुम्हा तुम्हें टेंशन लगता रहेगा कि तुम्हें सिलेबस कवर भी करना है, तुम्हें क्वेश्चन भी बनाना है और साथ में तुम्हें रिवाइज भी करना है।
हम्म
अब वो कैसे हो? तो ऐसा होगा कि तुम्हारा जो भी रोड मैप रहेगा वो कुछ इस तरीके से है कि जब तुम तैयारी कर रहे होगे तो मंडे टू सैटरडे तुम नई चीज़ें सीखोगे, संडे को सिर्फ तुम रिवाइज करोगे कि तुम मंडे टू सैटरडे क्या पढ़े हो तुम।
नाइस,
और एक कैच ये है कि तुम साथ ही साथ शॉर्ट नोट्स बनाते रहोगे। शॉर्ट नोट्स बहुत ज़रूरी है रिवीजन के टाइम पे। जब तुम ऐसे लिखते हो ना खुद से कि ये ये पढ़ना है, और वो जब तुम दोबारा देखते हो, पहला होता है कि तुम्हारा टाइम बचता है, जो कि बहुत ज़रूरी है, तुम्हें टाइम बचाना है। उसके बाद जब तुम उसको शॉर्ट नोट्स को देखते हो तो वो क्लिक करता है बहुत जल्दी कि तुम क्या पढ़े थे, और उससे तुम्हारा रिवीजन आसानी से हो जाएगा। अगर तुम सोचोगे कि पूरा चैप्टर पढ़ के या मंथ के एंड में रिवीजन करे तो फिर वो मुश्किल होगा ना, मतलब कितना ही रिवीजन कर पाओगे, टाइम बहुत कम बचेगा।
सही बात है,
पूरे मतलब तुम पच्चीस दिन पढ़े और सोचोगे पाँच दिन में सबका रिवीजन कर ले, तो शुरुआत के पाँच दिन का तो तुम आधा भूल बैठे होगे ना, और एक हफ्ते में तो तुम नहीं भूलते हो जल्दी, तो वो सही रहता है।
सही बात है, सही बात है।
और तुम अगर मंथ के में भी मंथ के एंड में रिवाइज करोगे तो तुम्हारे पास कितना ही टाइम बचेगा रिवीजन का। अभी अप्रैल है ना, मई, पूरा मई के बाद तुम रिवाइज करोगे तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, सिर्फ आठ बार रिवीजन, सिर्फ आठ बार रिवीजन बहुत कम होता है, सिर्फ आठ बार रिवीजन।
हम्म बहुत कम होता भाई एडवांस, मतलब JEE के लिए तो बहुत कम है भाई आठ आठ बार रिवीजन।
हम्म
रिवीजन लाइक मैंने तुम लोग को पहले ही बताया था, रिवीजन स्ट्रेटजी मेरी मैंने बताई थी, मैंने अपनी बताई थी जैसे मैं करता था कि देखो यार रिवीजन एक दिन का या दो दिन का, एक महीने का नहीं होता है, रिवीजन हर एक दिन का होता है। हर एक दिन का मतलब देखो तुम्हें जैसे तुमने आज जो जो पढ़ा है तुम्हें वो भी रिवाइज करना है, एक बार देखना ज़रूर है कि हमने ये ये पढ़ा है। फिर एक होता है वीकली रिवीजन कि तुमने पूरे संडे को तुम्हें पूरा पूरा हफ्ते भर का जो पढ़ा है तुम्हें वो भी करना है पूरा रिवाइज। फिर एक होता है मंथली रिवीजन कि भाई तुमने जो पूरा मंथ में पूरा जो जो पढ़ा है तो एक बार वो भी पन्ने पलटाना, पी वाई क्यूज लगा लो, कुछ भी कर लो, क्वेश्चन वगैरह प्रैक्टिस करोगे तो वो सब समझ में आ जाएगा तुम्हें। फिर एक चीज़ और होती है कि तुम्हारा जो पूरा ईयरली रिवीजन होगा ना, पूरा जब तुम पूरा जो पूरे इलेवेंथ पढ़ोगे, पूरे ट्वेल्थ पढ़ोगे, वो तुम्हारे मॉक टेस्ट में हो जाएगा, पर वो फिर भी तुम रिवाइज करते रहोगे ना जब हर चीज़। ये होती है एक रिवीजन स्ट्रेटजी। रिवीजन एक दिन दो दिन का नहीं होता है, रिवीजन हमेशा ही करना होता है, ठीक है। रिवीजन तुम्हें पूरे स्लॉट्स में करते रहना है।
हम्म।
अभी ना भाई एक चीज़ और बताओ कि कुछ बच्चों में के दिमाग में बार बार एक बार बार एक ही चीज़ पूछते हैं कि भाई कितने घंटे पढ़े, कितने घंटे पढ़े। मैं तो कहते कहते थक गया, एक बार तुम बता दो कितने घंटे पढ़ना चाहिए।
तुम ऐसा एक सीन है कि तुम जितने घंटे पढ़ोगे उतना घंटा कम है तुम्हारे लिए, जितना पढ़ोगे उतना कम है।
कम है भाई उतना, भाई मैं कहता हूँ
अगर अगर तुम्हारे पास टाइम बच जा रहा है ना, हम ऐसा लाइफ में एक बार कह चुके हैं, अगर तुम्हारा टाइम बच रहा है ना फिर तो तुम कुछ गड़बड़ कर रहे हो। टाइम बचना तो नहीं चाहिए।
कुछ गड़बड़ कर रहे हो भाई, सच में ये बात में कहना चाहिए।
टाइम बच रहा है फिर तुम कम पढ़ रहे हो, फिर तुम और मॉड्यूल लगाओ, और टाइम बच रहा है तो बहुत अच्छी बात भी है। अगर सही से तुम मतलब सही से पढ़ रहे हो फिर टाइम बच रहा है भाई, या तो तुम बहुत गॉड आदमी हो, ठीक है, फिर तो फिर तो कोई बात ही नहीं है।
हाँ <laughs> तो हाँ
और <laughs> वैसा नहीं है फिर तो तुम देखो, फिर तुम झोल कर रहे हो, फिर तुम खुद के साथ गेम कर रहे हो भाई, देख लो।
देखो एक बात बताऊँ, JEE एट JEE में एक चीज होती है कि कभी हो ही नहीं सकता तुम्हारे पास टाइम बच रहा हो, क्योंकि JEE एडवांस्ड का इतना सिलेबस है भाई तुम मान ही नहीं सकते तुम हंड्रेड परसेंट सिलेबस कर लो, ठीक है, होता ही नहीं है भाई, तुम कहाँ से कर लोगे यार, तुम मान ही नहीं सकते तुम्हारे पास टाइम बच रहा है।
चांस ही नहीं है भाई। भाई लोगों से नहीं होता सिलेबस कंप्लीट, होता ही नहीं है। और क्वेश्चंस लगाने के सोर्सेज इतने सारे हैं, क्वेश्चंस इतने सारे हैं कि तुम सारे कर ही नहीं सकते हो।
हाँ, कर ही नहीं सकते तो।
तुम तुम ऐसा करो ना, हम लोग ये ड्रॉप ईयर के लिए बता रहे हैं, अगर हो सकता है ना कि बच्चे इलेवन ट्वेल्थ में पूरा तुम्हारा सारा कोर्स खत्म कर लिया है, ड्रॉप ईयर में सिर्फ उनको क्वेश्चन लगाना है, उनको कोर्स पढ़ना है, सिर्फ क्वेश्चन लगाना है पूरा ड्रॉप ईयर, फिर भी तुम्हारे पास टाइम घट जाएगा, फिर भी तुम क्वेश्चन नहीं पूरे खत्म कर पाओगे।
हम्म हाँ, सही बात है, कम का, सही कह रहा हूँ, सही कह रहे हो भाई, क्वेश्चन कम नहीं होते क्योंकि
फिजिक्स में तुम देख लो, अरिहंत है, आयरोडोव है, सिंगेज है, खत्म हो जाएगा भाई टाइम, डी सी पांडे है, कुछ भी लगाओ।
सिंगेज है और और वो खरीद लो भाई, क्योंकि सीधी बात है यार, देखो JEE का सिलेबस खत्म नहीं हो सकता भाई।
हाँ, पर ऐसा भी नहीं है कि सारे कुछ करना रहता है, एक तुम स्ट्रैटेजी से चलते हो, कोई एक ऑथर फॉलो करते हो फिर उसका काम करते हो, पर लोगों से वो ऑथर भी पूरा नहीं होता है।
हाँ, सब नहीं करना होता भाई, स्ट्रेटेजी रहती है, स्मार्ट वर्क। हम्म हाँ,
जनरली लोग सिंगेज या डी सी पांडे करते हैं।
तो कुछ हाँ बुक्स भी बता दो कि मतलब जो फॉलो करें ड्रॉप ईयर में।
ड्रॉप ईयर में ऐसा बुक्स तो बहुत रिकमेंड हम नहीं करते हैं, क्योंकि ड्रॉप ईयर में टाइम कम रहता है और बुक्स तुम्हारे टाइम कंज्यूमिंग रहते हैं।
हम्म सही बात है।
तुमको तुम्हारे कोचिंग के मॉड्यूल्स या ऑनलाइन जो भी मॉड्यूल्स मिल जाए वो, प्लस में जो भी तुम्हारा ऐसा लिमिटेड क्वेश्चंस आता है ड्रॉप ईयर में सॉल्व करने के लिए, मेरे टाइम पे I guess कि रेजोनेंस का आता था, अभी पता नहीं वो आता है कि नहीं, वो मिल जाएगा, खैर ऐसे स्टोर्स पे मिल जाता है बोलोगे तो।
हम्म हम्म मिल जाते भाई, तुम लोग अपने भैया दीदी से बात करो जो है।
हाँ, वो थाउजेंड क्वेश्चंस का, ट्वेल्व हंड्रेड क्वेश्चंस का सेट रहता है, वो बनाओ फिर, है ना, क्योंकि बुक में थोड़ा दिक्कत हो सकता है।
हम्म
बुक भी बना सकते हो, पर बुक में ये होगा कि फिर तुमको हाँ खुद से तुमको दिखा दिखा मतलब देना पड़ेगा कि इतना ही टाइम दे रहे हैं हम, फिर वो हो पाएगा।
टाइम कंज्यूमिंग है काफी, देना पड़ेगा, सही बात है। बुक्स उनके लिए होती है जो इलेवन से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है, बुक्स वो लगाते हैं।
हाँ, बुक से तुम कॉन्सेप्ट्स देख लो, पर ऐसा है ना कि तुम ऐसे जो भी कॉन्सेप्ट जहाँ से भी तुम पढ़ोगे उसके बाद उन कॉन्सेप्ट्स को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए बुक्स देखना, तुम पूरा ही बुक्स लगाने बैठ जाओगे फिर तो टाइम खत्म हो जाएगा।
हाँ। हम्म, तो दिक्कत हो फिर तो फिर तो भाई कर ही नहीं पाओगे, फिर तो खैर सिलेबस खत्म ही नहीं हो पाएगा।
ऐसे ऐसे हाँ, जोश में कुछ नहीं करना पड़ता है।
हम्म
पता है एडवांस निकालने के लिए एक जो सबसे बड़ा फैक्टर वो स्ट्रैटेजी भी है।
स्ट्रेटजी है।
बच्चे अच्छे पढ़ते हैं, दिमाग वाले होते हैं, पर जहाँ स्ट्रैटेजी गलत होता है वो ख़त्म हो जाता है।
हाँ, बस वही एक चीज होती है जो भाई ने।
हम्म। तुम्हें पढ़ने की भी स्ट्रैटेजी चाहिए और तुम्हें पेपर सॉल्विंग की भी स्ट्रैटेजी चाहिए जब तुम एग्जाम हॉल में जाते हो, है ना।
बिल्कुल सही।
और ऐसा होता है कि जो तुम्हें लगता है ना कि बच्चे वो टॉपर कैसे है, वो टॉपर क्यों है, तो वो उसका पढ़ने के स्ट्रैटेजी सबसे बड़ा फैक्टर होता है कि वो टॉपर होते हैं। देख, ब्रेन तो उनके पास होता ही है और उन ब्रेन के कारण ही वो अपने स्ट्रैटेजी फॉर्म कर पाते हैं।
हम्म
अगर अभी हम एडवांस में जब हम क्रैक करके आ गए IIT में, अब मेरी रूममेट की हम बात करते हैं, तो ऐसा है कि मेरा रूममेट, हम ना ऐसे जब भी हमारा एंड सेमेस्टर आता है तो हम लोग ऐसे पंद्रह बीस दिन पहले से हो जाता है कि अब देना है टाइम, करना है।
हाँ,
पर मेरा रूममेट ऐसा है कि वो एग्जाम के कुछ दिन पहले स्टार्ट करता है और उसका हो जाता है काफ़ी बढ़िया से।
सही बात है, वो कर लेता है वो।
वो जो स्ट्रैटेजी बना के काम करता है वो मतलब एकदम माइंड ब्लोइंग है, हम फैन है उसके, वो जो करता है।
भाई वो बंदा है वो, मतलब वो फोड़ू बंदा है भाई यहाँ का।
हाँ, धीरज भाई भी जानते हैं उसको, वो क्रेजी बंदा है भाई।
वो बहुत बढ़िया बंदा है। अंकित, अंकित भाई अपना।
अंकित, वो पहले अपने ब्रांच में आया था, फिर उसने अपने IIT में एक ब्रांच चेंज का भी एक होता है, तुम फर्स्ट सेमेस्टर में अगर तुम्हारी सीडी अच्छी है तो तुम ब्रांच चेंज के लिए अप्लाई कर सकते हो।
तो
पिछले लास्ट के लास्ट ईयर अपने ब्रांच से जीटी से एक बंदा सीएससी गया था, अपने एक सीनियर है वो सीएससी तक चले गया था।
हाँ,
मतलब ऐसा।
तो कर लेते भाई, जो ब्रांच चेंज जिन्हें करनी हो तो कर लेते।
हाँ ये वही होते हैं G T two C S C वाले या ऐसे नॉर्मल जो ब्रांच है वो भी होते हैं जो उनका थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है पेपर में और उनको जो ऐसे उनकी वांटेड ब्रांच है जो ये चाहिए वो उससे वो मिस कर जाते हैं थोड़े से नंबरों से, एक दो नंबर से ऐसा कुछ हो गया, वो भी होता है, उसके लिए ये चीज़ है, वो भी सही चीज़ है।
हम्म तो भाई बहुत ज़्यादा अच्छा लगा अभिनव भाई तुमसे बात करके और हमारे लवली पीपल को सपोर्ट करने का बहुत बहुत शुक्रिया। तो लास्ट में कुछ कहना चाहोगे तुम?
नहीं, तैयारी करो बढ़िया से, बाकी जो भी रहे ऐसे क्वेश्चंस और अलग से रहे तो वो पूछ लेना, अगले वीडियो में कवर हो जाएगा वो, कुछ रह गया हो तो।
ठीक है भाई,
और बाकी तो हम लोग देख लेंगे डेट के टाइम पे।
बाकी तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, बाकी तो हम लोग लाइव आते रहते हैं डेली, हमारे अभिनव भाई भी ज्वाइन करते हैं। तो अगर तुम लोग को कुछ भी पूछना हो तो अभिनव भाई से पूछ सकते हो, तुम लोग कहोगे तो अभिनव भाई को लाइव में बैठा देंगे, तो हमारे हमारे कॉलेज में भाई, तो अभिनव भाई हमारी ब्रांच में है, ठीक है। तो thanks a lot for watching my video, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, कल व्लॉग आएगा, ठीक है। तो bye bye, take care, bye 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 bye.
Bye bye.
हाँ एक थंबनेल भी।